ओम शान्ती, आज है 28.08.2021, मीठे बाबा के महवाक्य सुनेंगे, मुरली का सार है मीठे बच्चे, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करो, अगर कोई उल्टी सुल्टी बाते सुनाई, तो एक कान से सुन, दूसरे से निकाल दो, मीठे बच्चे, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं करो, अगर कोई उल्टी सुल्टी बाते सुनाई, तो एक कान से सुन, दूसरे से निकाल दो, प्रश्न है, जो बच्चे ज्यान की खुशी में रहते हैं, उनकी निशानी क्या होगी? उद्धर है, वह पुराने करम भूग का हिसाब किताब, उस खुशी में मर्ज करते जाएंगे, ज्यान की खुशी में दुख, दर्द, गम की दुनिया ही भूल जाती है, बुद्धी में रहता, अब तो हम खुशी की दुनिया में जा रही हैं, रावण ने श्रापित कर दुखी किया, अब बाप आए हैं उस दुख की गम की दुनिया से निकाल, खुशी की दुनिया में ले जाने, गीत है, तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया, ओम शान्ती, मीठे मीठे रुहानी बच्चों ने गीत सुना, जरूर बच्चों के रुमांच खड़े हो जाने चाहिए, क्योंकि गाया जाता है, खुशी जैसी खुराक नहीं, अभी तुम सभी रुहानी बच्चों को बेहत का बाप मिला है, बेहत का बाप तो एक ही होता है, और बच्चे जानते हैं, जब और बच्चे बनेंगे, तो उन्हों के भी रुमांच खड़े होंगे, तुम जानते हो हमारा राज्य था फिर राज्य गवाया अब फिर राज्य लेते हैं भारत वासियों के लिए यह खुश कबरी है ना परन्तु जबकी अच्छी रिती सुने और समझे बरोबर यह खुशी की बात है ना कल्प कल्प बाप आते हैं बाप का जनम भी यहां गाया जाता है, तुहार भी जो हैं सब इस समय के हैं। बाप ने आकर तुमको बहुत सहज रास्ता बताया है, मनुश्यों को तो अनेक प्रकार के गम है। यहां इस ग्यान की खुशी में वह गम, दुख आदी सब मर्ज हो जाते हैं। जैसे कोई बिमार ठीक होने पर आता है, तो सबको खुशी होती है। बिमारी आदी दुख की बाते जैसे भूल जाती हैं। पियर घर, ससुर घर, मित्र संबंधी आदी सब खुशी में आ जाते हैं। तुम बच्चे जानते हो, हम सब विश्व के मालिक थे। फिर रावण ने शाप दिया है, यह है गम की दुख की दुनिया, फिर कल होगी खुशी की दुनिया, खुशी की दुनिया याद रहने से गम दुख आदी सब भूल जाने चाहिए। यह है तमो प्रधान दुनिया, भिन भिन प्रकार का करम भोग है, अब लाओं पर भी कितने अत्याचार होते हैं, अनेक प्रकार के विग्न आते हैं, यह विग्नों के करम भोग के दिन बाकी थोड़ा समय है, बाप धीरच देते हैं, बाकी थोड़े रोज है, कल्प पहले भी हुआ था करम भोक का हिसाब किताब चुक्तू होना है खुशी में यह सब मर्ज करते जाओ बस बाप और वर्षे को याद करते रहो उल्टा सुल्टा कोई भी काम मत करो नहीं तो और ही दंड पढ़ जाता है पद भ्रष्ट हो जाता है बच्चों का काम है एक बाप को याद कर बाप कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे विकरम विनाश हो जाएंगे हिसाब किताब चुक्तू हो जाएगा बाकी थोड़ा समय है हिसाब किताब चुक्तू करते जाओ क्योंकि तुम हो अंधो की लाठी तुम भी याद करो दूसरों को भी रास्ता बताओ विग्न त तबको यह समझाते रहो कि बाप को याद करो। अक्षर भी नामी ग्रामी है। मनमनाभव, अर्थात, हे आत्माएं मामे कम याद करो तो तुमारे पास्ट के विकरम भस्म होंगे। इसमें मूझने की तो बात ही नहीं। सिरफ बाप को याद करो तो तमो प्रधान से सतो प्र चक्र लगाया है। शास्त्र सब हैं भक्ति मारक के पुस्तक, भक्ति के बाद है ज्यान, इस सेडी के चित्र पर किसको भी समझाना बहुत सहज है। बच्चे भी समझते हैं, जहां बाप रहते हैं, वह है हम आत्मों के रहने का स्थान। जिसको निर्वान धाम कहो, अत्वा शान्ती धाम कहो। बात एक ही है। शान्ती धाम नाम ठीक है, अत्वा निर्वान धाम अर्थात वाणी से परे धाम। वह शान्ती धाम ही हो गया। वहें शान्तिधाम, फिर है सुक और शान्ती, संपत्तिधाम, फिर होता है दुख और अशान्तिधाम, सुक धाम में तो कारुन के खजाने होते हैं अथा, आज क्या है, कल क्या होगा? आज कल्यूक का अंत कल होगा सत्यूक का आदी रात दिन का फर्क है न कहते भी हैं भ्रह्मा और भ्रह्मा मुक्वंशावली ब्रामणों का दिन और फिर रात दिन में हैं देवताई, रात में हैं शुद्र, बीच में हो तुम ब्रामण इस संगम युक का किसी को पता नहीं है मनुश्य तो बिलकुल ही घोर अंधियारे में है तो घोर सोजरे में ले आना तुम बच्चों का फर्ज है अभी सामने वही महाभारत लड़ाई है गाया हुआ भी है विनाश काले विप्रीद बुद्धी विनश्यन्ती तुम बच्चे जानते हो बाबा हमको फिर से वही राजाई देते हैं वहे हमारी राजाई कोई छीन ना सकी रावन की प्रवेश्टा तो होगी द्वापर से रावन ने हमारी राजाई छीनी है जिसको दुश्मन ही समझो क्योंकि दुश्मन का ही FG बना कर जलाते हैं यह बहुत पुराना दुश्मन है कहते भी हैं रावन राज्य पर अंतु किसी की बुद्धी में नहीं आता है तो घोर अंधियारा कहेंगे ना बेहत का बाप है नौलिजफुल उनको ज्यान का दाता दिव्वे चक्षु विधाता कहते हैं अभी तुम आत्माओं को ज्यान का तीसरा नेत्र मिला है आगे तो कुछ नहीं जानते थे अब सब जान गई हो बाप ज्यान का सागर है तो जरूर ज्यान सुनाएंगे ना ज्यान सुनाने बिगैर सिद कैसे हो तुम देखते हो बाप ज्यान सुनाते हैं जिस ज्यान से फिर आधा कल्ब सद्गती होती है भक्ती को ही आधा कल्ब चलना है ज्यान से सद्गती संगम पर ही होती है कोई भी बात बच्चों की कब छिप नहीं सकती बाब कहते हैं कोई भी बुरा काम हो जाए तो बताओ बाबा जानते हैं कईयों से बुरे करम होते रहते हैं रावन राज्य है ना माया चमाट मारती है परन्तु छिपाते हैं बहुत बाबा कहते हैं कोई भी भूल होती है तो फोरन बतलाने से आगे के लिए युपती मिलेगी नहीं तो वृदी होती जाएगी काम महाशत्रू है बाबा को लिखते हैं बाबा माया का बहुत ओपोजिशन होता है सदैफ तो किसी का योग नहीं रहता बाबा कहते सदैफ तो किसी का योग नहीं रहता जो माया से बच सके दे अभिमान बहुत आता है बहुत हैं जो माया के थपड़ खाते हैं बाबा के पास समाचार तो सब तरफ से आते रहते हैं न अखबारों आदी में तो उल्टा सुल्टा भी कितना डाल देते हैं आजकल मनुश्य बाते तो कितनी भी बना सकते हैं तमो प्रधान है ना व्यास की जब रजो बुद्धी थी तो क्या-क्या बाते बैठ लिखी है बाप बच्चों को समझाते हैं सुनी सुनाई बातों पर कभी भी विश्वास कर बिगडो मत फलाने ने ऐसा कहा यह किया माथा ही फिर जाता है समझते नहीं तमो प्रधान दुनिया है माया गिराने की कोशिश करेगी कोई भी जूट मूठ बाते सुनाए तो एक कान से सुन दूसरे से निकाल दो औरों को भी यही पैगाम देते रहो बाप कहते हैं मैं पैगाम ले आता हूँ अब हे आत्माई श्रीमत पर चलो हमारा पैगाम सुनो सिरफ मा में कम याद करो जो याद करेंगे वै अपना ही कल्यान करेंगे याद आत्मा को करना है भूली भी आत्मा है अब बाप की श्रीमत मिलती है इसमें आशिरवाद वा रहमादी कुछ भी नहीं मांगना है सिरफ बाप को याद करना है और कोई बात पूछने करने की भी दरकार नहीं है स्रिष्टी का चक्र कैसे फिरता है यह तो सुना इसमें खिटखिट की कोई बात नहीं घोर अंधियारे में ही बाप आते हैं इसलिए शिवरातरी मनाते हैं कृष्ण का भी जनम रातरी को मनाते हैं खीर पूरी आदी मंदिरों में बनती है रात को अब शिव के लिए क्या बनाएंगे वह तो है निराकार किसी को पता भी नहीं है बाबा किस घड़ी आते हैं और कैसे चले जाते हैं सदैव तो सवारी नहीं करते हैं आएंगे और चले जाएंगे अभी तुम जानते हो हम शिव बाबा के पोत्रे हैं वर्सा उनसे मिलता है ब्रह्मा को भी वर्सा उनसे मिलता है यह तो मनुष्य है ना सद्गती में पहला नंबर है यह कृष्ण सद्गती में पहला नंबर है यह शिरी कृष्ण यह सबको प्यारा है क्योंकि सतो प्रधान बाल अवस्था है ना थोड़ा बढ़ा होता है तो उसको सतो कहा जाता है फिर रजो तमू शिरी कृष्ण राधे ही फिर लक्श्मी नारायन बनते हैं जिनको बापने ज्यान दिया है उनको ही देंगे भारत में ही देवी देपता होकर गई हैं तो मंदिर भी भारत में बहुत है क्रिश्चन की चर्च में क्राइस्ट ही क्राइस्ट देखेंगे देवताओं के कितने धेर मंदिर है बाप आए हैं हमको मनुष्य से देवता बनाने अत्वा भारत को स्वर्ग बनाने हम बाप को याद कर पावन बन रहे हैं बाप के साथ हम भी भारत को स्वर्ग बना रहे हैं, जैसे हम बाप के साथ आए हैं भक्ती मार्ग में देपताओं के मंदिर मूर्तियों आदी पर कितना खड़्चा कर बनाते हैं उत्पति कर, पालना कर, फिर विनाश कर देते, नौ रोज के अंदर ही डुबो देते हैं बहुत उनमें प्रेम होता है, नवरात्र कलकते में बहुत मनाते हैं इन सब बातों पर अभी बंडर लगता है, आगे तो हम भी पाट धारी थे करोडों रुपया खर्च करते हैं, कितनी अंदर श्रदा है, रामायन से कितना प्यार होता है बाते सुनकर आखों से आसु बहा देते हैं, यह सब है भक्ती मार्ग, इससे फाइदा कुछ नहीं बाबा अब किसी को कितना समझदार बनाते हैं तो यह सब सुनकर यहां का यहां भूलना जाओ सब बाते याद करो पूरा रिफ्रेश होकर जाओ अपने को आत्मा समझ देह सहित जो कुछ देखते हो सब भूल जाओ यह सब कब्रिस्तान है देहली में बिर्ला मंदिर में लिखा हुआ है भारत परिस्तान था जो धरमराज ने स्थापन किया था अभी तुम बच्चे जानते हो यह दुनिया कब्रिस्तान बननी है बाप कहते हैं सब कामचिता पर बैठ एकदम जल मरे हैं क्रोधचिता नहीं कही जाती कामचिता कहा जाता है उसमें भी हलका नशा सैमी नशा भी होता है बच्चों को ही बाप बैठ कर समझाते हैं घर में अगर कोई कपूत बच्चा होगा तो कहेंगे न यहे क्या बाप की आबरू गवाते हो बाप की इज़त जाती है न बेहत का बाप भी कहते हैं तुम काला मू करते हो तो ब्रामर कुलभूशन जो देवता बनते हैं उनका न बच्चे जानते हो, हम पवित्रता की ताकत से ही भारत को फिर से श्रेष्टाचारी देवता बनाते हैं। तुम्हारे लिए तो जैसे कॉमन बात है। देखते हो महाभारत लडाई भी खड़ी है। इनसे ही स्वर्ग के गेट खुलते हैं। शास्त्रों में महाभारत लडाई तो दिखाई है। उसके बाद क्या हुआ यह दिखाया नहीं है। कह देते हैं प्रले हो गई। अब कृष्ण का एक तरफ तो माता के गरब में जनम दिखाया है। और दूसरे तरफ फिर कहते हैं कि पीपल के पत्ते पर अंगूठा चूसता आया। कुछ भी समझते नहीं। वहाँ तो गरब महल में रहते हैं बड़े विश्राम से। बाकी सागर में थोड़े ही पत्ते पर हो सकता। यह तो impossible है। तो यह सब ड्रामा बना हुआ है जिसको तुम जानते हो। कल्प कल्प ऐसे होता ही है। अब बच्चों को अपना कल्यान करना है और दूसरों का भी कल्यान करना है। मूल बात है यह है। बाप तो स्वर्ग का रचैता है। उसको कहा ही जाता है Heavenly Godfather। तो फिर हम बच्चे स्वर्ग के मालिक होने चाहिए न। शिव जनती भी भारत में ही मनाते हैं। तो जरूर भारत को कुछ दिया होगा। अभी तुमको स्वर्ग की बादशाही दे रहे ह बाप है ही सद्गती दाता। ज्ञान का सागर नौलेज बाप ही आकर देते हैं। अभी बाप तुमको नौलेज दे रहे हैं। 5000 वर्ष बाद फिर यहां ही आएंगे। बच्चों को निश्चे हैं। जो जो इस भ्रामर कुल के होंगे वे आते जाएंगे। अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग। रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते गुड मॉनिंग शुक्रिया बाबा शुक्रिया वहां मेरा भ श्रीमत पर अपना और दूसरों का कल्यान करना है कोई कुछ जूटी बात सुनाए तो सुनी अंसुनी कर देनी है उस पर बिगड़ना नहीं है दूसरी पॉइंट कभी भी देवता बनने वाले भ्रामण कुल भूशनों का नाम बदनाम ना हो इसका ध्यान रखना है कोई उल्टा करम कभी नहीं करना है पिछले हिसाब किताब चुक्तू करने है वर्दान है निंदा स्तूती जै पराजे में समान स्थिती रखने वाले बाप समान संपन वा संपूरन भव डिटेल है जब आत्मा की संपूरन वा संपन स्थिती बन जाती है तो निंदा स्तूती जै पराजे सुख दुख सभी में समानता रहती है दुख में भी सूरत वा मस्तक पर दुख की लहर के बजाए सुख वा हर्ष की लहर दिखाई दे निंदा सुनते भी अनुभव हो कि ये निंदा नहीं संपूरन स्थिती को परिपक्व करने के लिए यह महिमा योग्य शब्द है ऐसी समानता रहे तब कहेंगे बाप समान जरा भी वृती में यह ना आए कि यह दुश्मन है गाली देने वाला है और यह महिमा करने वाला है स्लोगन है निरंतर योग अभ्यास पर अटेंशन दो तो फर्स्ट डिवीजन में नंबर मिल जाएका अच्छा ओम शान्ति